दो मेरे लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है और दो अच्छी न्यूज़ है। ये मैंने अभी तीन चार दिन पहले बोला था, मैं दिल से चाहता हूँ यार छावा एक बहुत बेहतरीन टॉपिक है, संभाजी महाराज जी पे है वो वो नहीं होना चाहिए क्लैश, क्योंकि भाई Pushpa 2 के साथ नहीं, it's not about Pushpa 2। मैं चाहता हूँ कि वो फिल्म पे भी लोगों का फोकस रहे, ये नहीं कि भाई एक बेवजह पुष्पा के फेवर में या फिर पुष्पा का जो एक तरीके से हाइप है उसके नीचे ये फिल्म दब दब जाए, क्योंकि ये it's a based on true story और ये सोलो रिलीज डिज़र्व करती है, ये हाई लेवल डिज़र्व करती है। ये नहीं कि भाई पुष्पा के साथ क्लैश करके जानबूझ के अपना ईगो बीच में लाए। मैं हमेशा बोलते आया हूँ, मैडॉक फिल्म्स एक ऐसी कंपनी है जो कभी भी बेवजह क्लैश के चक्कर में नहीं पड़ती है, लेकिन जब पड़ती है ना फिर पेलती है। फिर जैसे स्त्री टू ने खेल खेल में को पेला और वेदा को भी पेला। इज्जत से मैंने बोला था कि भाई स्त्री टू से पंगे ना लो, बट बाकियों को लेने थे तो भाई टी सीरीज़ भी नंगा हो गया था और वेदा मूवी भी हो गई थी। इसलिए बार बार बोलते आए हो मैडॉक फिल्म्स के पास जो एक कंटेंट होता है ना वो हमेशा अच्छा होता है। पर यहाँ पे हो क्या रहा था कि पुष्पा का जो एक हाइप है ना वो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट सब जगह पे, और वो Pushpa 2 है, ऊपर से छावा एक ऐसी फिल्म है जो नहीं, एक तो हिस्टोरिकल फिल्म है, उसमें कोई आपको मतलब ये देखने को नहीं मिलने वाला। It's like it's based on true story और टॉपिक टू टॉपिक होने वाली है, और एक बेहतरीन संभाजी महाराज जी पे वो फिल्म है। और ऊपर से मराठी में संभाजी महाराज जी पे एक फिल्म आने वाली है नवंबर में, आई थिंक 21 या 22 नवंबर। तो लोग वापस वो टॉपिक इतने जल्दी देखेंगे या नहीं। और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कलेक्शन छावा का चांस जहाँ से है वो है महाराष्ट्र। तो भाई अगर मराठी में ही फिल्म आ रही है जो कि महाराष्ट्र की फिल्म है, तो क्यों वापस 10-12 दिन बाद लोग देखेंगे? ये भी सही है, outstanding decision by the makers. कोई आपको ये नहीं बोलेगा ये डर गए वो डर, क्योंकि भाई ये लॉजिक है, ये दिमाग है। अगर आप डर गए और लोग ये बोलेंगे वो बोलेंगे से अगर आप अपना नुकसान करोगे कि नहीं भाई मैं, लोग क्या बोलेंगे, ईगो बीच में आ गया तो तुम ख़त्म हो। यही एक बहुत आउटस्टैंडिंग डिसीजन है। मैं दिल से चाहता था कि छावा एक तो सोलो रिलीज़ हो या फिर कोई छोटी फिल्म के साथ आगे चल के हो जाए रिलीज़। इसीलिए मुझे अभी भी स्काई फोर्स पे पूरा बिलीव है कि स्काई फोर्स जाट जैसी फिल्म के साथ क्लैश अभी भी नहीं करेगी, क्योंकि मैं मैडॉक फिल्म्स को बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। हाँ, बट अब ये नहीं पता कि छावा जाट के मूवी के साथ आ रही है या नहीं, क्योंकि अब पोस्टपोन होके भी कितनी आगे जाएगी। जा दिसंबर में आने वाली थी, जाने वाली तक ठीक है, फरवरी फरवरी बेस्ट है एक्चुअली, बट पता नहीं अभी क्या होगा क्या नहीं। बट एट प्रेजेंट पुष्पा के साथ क्लैश नहीं हुआ, ये मैं दिल से खुश हूँ, क्योंकि मैं दिल से चाहता था कि ये फिल्म जो इसका वैल्यू है उसको मिलना चाहिए। एंड मुझे पूरा बिलीव है कि ये फिल्म अच्छी बनाई गई होगी, इसीलिए मैं नहीं चाहता था कि क्यों नुकसान करे भाई।
एक अच्छी फिल्म, क्योंकि भाई दोनों लोग, दोनों टाइप की फिल्में लोगों को देखनी, आ, ऐसा मन करता भी होगा कुछ लोगों को, पर बहुत से लोग ऑब्वियसली पुष्पा ही करने वाले थे भाई। ये अच्छा हुआ, मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि भाई अब जो लोगों को दोनों फिल्में देखनी उनको फुल टाइम मिलेगा कि भाई चलो छावा लेट आ रही है, अच्छी बात है। मैं तो भाई खुश हुई है पोस्टपोन हुई है छावा, आउटस्टैंडिंग। और पुष्पा सोलो रिलीज़ का मतलब है भाई बहुत से रिकॉर्ड डेंजर में, ख़त्म ख़त्म, tata bye bye good bye, बहुत से records, trust me on this. ये कलेक्शन प्रेडिक्ट करना नामुमकिन हो जाएगा पुष्पा का, I don't know. वो बोलते हैं ना अभी से धक धक हो रहा है, पता नहीं भाई क्या होगा। ये पोस्टपोन होना, अब तो स्क्रीन्स पूरा पुष्पा कहा कि तब तक सिंघम और भूल भुलैया को बाय बाय भी होना पड़ेगा शायद, तब तक तो होना ही पड़ेगा भाई। अब तो रूल नहीं, अब तो पूरा एरा पुष्पा का बोलना पड़ेगा, रूल पुष्पा का नहीं, पूरा एरा, पूरा मंथ। हाँ मुझे पता है बेबी जॉन आएगी, लेकिन बेबी जॉन बाद में आने वाली है ना, तो बेबी जॉन का ये भी तो है लेकिन कि बेबी जॉन को लेके कुछ लोग अभी से ही रीमेक रीमेक कर रहे हैं। पुष्पा को लॉस ही नहीं है, 26 जनवरी तक शायद पुष्पा चलती रहेगी, 5 दिसंबर आ रही है जनवरी, हाँ वो शायद कुछ जगह पे बाद में वो रामचरण की फिल्म आ जाएगी 10 जनवरी से, बट एक महीना तो मिल रहा है ना, मज़ा है।